हेलो फ्रेंड्स, आज चलिए हम लोग देखते हैं क्लास टेंथ के लिए चैप्टर सेकंड मीन्स पॉलिनोमियल का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि PYQ है, मतलब कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। यह क्वेश्चन सीबीएसई 2010 में पूछा गया है। यह क्वेश्चन हमारा इसका रूट निकालना है, इसका रूट क्या होगा, X square plus X minus P bracket में पी प्लस वन। अब ये इसको हम लोग पहले मान लेंगे पी एक्स, मीन्स इसको पूरा पी एक्स और हमारा जो है पी एक्स ये हमारा किसके बराबर है, जीरो के। यह जो हमारा पी एक्स है वह जीरो के बराबर है, तो हमको इसका फैक्टर निकालना होगा। इस चीज़ को हमको इस तरीके से करना है। इसको देखिए, यह जो टर्म है, ये जो हमारा टर्म है, इस टर्म को ऐसा मल्टीप्लाई करना है कि यह जो नंबर है इसको मल्टीप्लाई करने पे हमारा ये जो दो नंबर, मान लीजिए दो कोई भी संख्या लिया जा रहा है, इसको ही किया जा रहा है फैक्टराइज, तो आना चाहिए पी ब्रैकेट में P plus one minus sign के साथ। और अगर हम इसको जोड़ते हैं एक्स प्लस वाई करते हैं तो हमको आना चाहिए one, means the factor, the constant value of x, x की कांस्टेंट वैल्यू आनी चाहिए। तो चलिए इसका फैक्टर निकाला जाए। X square plus X minus P bracket में P plus one is equal to zero. इसको निकालने के लिए सबसे पहले इसको फैक्टराइज करेंगे। इसको हम लोगों को फैक्टराइज करना है तो X square plus P plus one, इसको ब्रैकेट में कर लेंगे एक्स माइनस पी एक्स। अब इस माइनस, अब इसको as it as it is इसको नोट कर लेंगे P P plus one bracket close is equal to zero. ये हमारा एक क्वेश्चन बन गया। अब ये जो तो हमारा टर्म है और ये जो हमारा दो टर्म है, इन दोनों टर्म में से कॉमन क्या क्या निकाला जा सकता है, तो इसमें से हमारा कॉमन क्या निकल सकता है, एक्स, ओनली एक्स सिर्फ यहाँ से कॉमन निकलेगा, तो हो जाएगा एक्स प्लस ब्रैकेट में पी प्लस वन, ये हमारा एक आ गया टर्म। और दूसरे के लिए हम लोग माइनस यहाँ से निकाल सकते हैं, minus P, let's take minus P outside, एक्स एक्स प्लस ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और यहाँ से आ जा रहा है p plus one is equal to zero. Yes, अब यहाँ से हमको कॉमन क्या मिला, x minus p and second bracket में x plus p plus one is equal to zero. अब ये हमारे दो प्रोडक्ट आ गए हैं जिसको मल्टीप्लाई करने के बाद एक्स स्क्वायर ये हमें मिल जाएगा मल्टीप्लाई करने के बाद। अब इन दोनों को अलग-अलग इक्वेट करेंगे जीरो से, क्योंकि ये पूरा इक्वेशन हमारा जीरो के बराबर था, इसलिए हम लोग जीरो से इक्वेट करेंगे तो x की वैल्यू p आ जाएगी। और दूसरे के लिए x की वैल्यू लाने के लिए दूसरा एक इस इक्वेशन को जीरो के बराबर, ये जो पूरा इक्वेशन है जीरो के बराबर दिया गया है, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं x is equal to, इसको राइट हैंड साइड ले जाएंगे तो निगेटिव आ जाएगा p plus one, p plus one, यह हमारा दो एक्स की वैल्यू आ गई, ये हमारी x की वैल्यू है। So this is our answer. So please subscribe my channel and like this video. Thank you.